सलोप महला तीजा जिन्नी नाम विसारिया बहु करम कमावे हैं होर नानक जंपुर बद्ध ही मारिंगे हैं जो सन्नी उपर चोर जिन्नी दा मतलब जिन्ना ने नाम विसारिया दा मतलब प्रबु दे हुकम नो विसार दिता है प्रबुदी सिफ़त सलानों रभी गुनानों पुला जिता है बहु करम कमावे हूर हूर करम दा मतलब हूर हूर कम हूर हूर कम बहुत सारे कार देने हो रभी रजाविच नहीं तुर दे नाम दा मतलब रभी रजानों पुला जिता है पर रभी गुणानों पुला दिता है रभी गुणानों जिंदगी विच इंप्लीमेंट नहीं कर दे लेकन होर बहुत करम कर रहे ने बेशकों तीरत ने, वर्त ने, नराते ने, सराद ने इस तो अलावा लब लोग, चोरिया, ठगिया ऐसे करम बड़े कर देने, पर रभी नामनों, रभी गुणानों, रभी गुणानों जिनदगी उला दिता है ऐसी जो जिंदगी जी रहने, ता उनना दी हलात की हुंदी है नानक जामपुर बद्धे मारिये हैं, जियो सन्नी उपर चोर मारिये हैं दा मतलब मार खांदेने, जामपुर दा मतलब जमादी पुरी विच, जमादी पुरी दा मतलब जो विकारां दी पुरी है, काम, करोट, आदिक सन्नी दा मतलब जिवे सन लान देने, पुराने जमानिया विच लोग, चोर सन लान दे सी खास करके अमज्जा गामादी वी चोरी हुंदी सी कारदा समान चोरी चोक के लेजन दे सी ते सान केंदेने पिछो कांद नू पाड़ के कांद दे विचो मंगोरा बना के कारदे विचो समान कड़ना उड़ो कांद विच मोरा बना देने उन सान केंदेने सनी ते सान लांदेयां चोरी कारदेयां जे कुछ चोर फड़या जायते उसनों फिर मार बड़ी बेंदी है गुरु जी कहन ने जिन्ना ने रभी रजानों कुल आदिता है रभी गुणानों कुल आदिता है रभी रजा विच पाने विच गुणा दे विच नहीं तुर दे विच बज्जे हुई मारे जान देने उनना दी जडी सुर्त है उविकारां विच जक्डी रंदी है आत्मक मौते उव मारे जान देने और दुख सहार देने उननों हमेशा परिशानिया डर और चिंता मा बनिगा रंदिया ने और आत्मक मौते मारे जान देने उनना दा जीव अबड़ी एकास हुंदा दा मतलब जेकर जपंदयां दा मतलब जानना, जाप दा मतलब जानना, सांज पानी, हर नाओं दा मतलब प्रभू दा जो हुकम है, जे रभी हुकम दे नाल सांज पाई जाए, रभी हुकम दे अंदर चलेया जाए, ता फिर तर्ती और अकास सुहामन लग देने, क्योंकि उन्हा दे अंदर ठंड वरती रहन दी है, उन्हा दे अंदर शुब गुन हम देने, उन्हा नुए तर्ती और अकाश यानि सारा संसार जिड़े बड़ा सुहावना लग देने, तर्ती एकाश ता मतलब सारा संसार, उन्हा नुए संसार फिर बड़ा सुह नजर्या है ना अपना एक नुए संसार दुखदाई दिस रहा है क्योंकि उधी सोच दे अंदर नेगिटिविटी पाप उतादने। नानक नाम विहुने तिन तन खावे हैं काउं तिन तन दा मतलब उना दे शरीर नू खावे दा मतलब खांदेने काउं दा मतलब काउं नाम विहुने दा मतलब जो रभी सिफ्त सलातों विहुने ने रभी गुनातों विहुने ने जो रभी रजाविच नहीं तुर दे जिनना यानि साथ संतोख दया तरम तीरज आदिक गुन जिन्ना विच नहीं उना दे ताननू कां खान देने। बेननू माडी नजर नलतक्कनगे परायताननू लल्चाइगा नजर नलतक्कनगे। नाम सलाहन पाओ कर निजमहली वासा निजमहली दा मतलव आपने असली कार विच यानि प्रभु दी हजूरी विच पाओ दा मतलब प्रेम, पाओ कार दा मतलब प्रेम कारके। जेडे मनुख प्रेम देनाल प्रभु दी सिप्त सला कार देने, सलाहन दा मतलब सिप्त सला कार देने, प्रेम देनाल। दिली प्यार नाल जो रभी गुणानों कार देने, इंप्लिमेंट कार देने, निजमहली वासा दा मतलब ओ निरोल आपने महल दे अंदर टिके रन देने, उना दा मन शुब गुणा विच टिके रन दे, उना दी सुर्थ गुणा दे नाल जुड़ी रन दी है, उना दा मन विश्य विकारां दे विच नहीं पठकदा, मतलब ओ प्रभू दी हजूरी विच ठिके रहन देने, ओ राबदा रूप होई रहन देने, जेडे प्रेम दे नाल, रभी गुना दे तार निने, उना दा मन पठकदा निने, ओ ये बाहुड जोन ना आवनी, फिर होहे ना बिना स एक वार, जेडे लोक रभी गुना दे नाल जुड़ जान, जेडे वी रभी गुना दे नाल जुड़ जान देने, ओ मुड़के जोन दा मतलब पशू बिरतियां विच नी पेंदे, मुड़के ओ पशू बिरतियां विच नी पेंदे, एक वार जिड़ा साच नल जुड़ गुणान अल्जूड जए जिदी सुर्ध प्रभू 2 अंदर लीन हो जाए उमुड के पशु विर्थिyan में जनी पहांदा वो दे अंदर लालच-वाली जो פुतेदी विर्थिय पैदा नी हुंदी आम ओर पुना चोटे वाली विर्थिय लें दर पैदा नी हुं दी विनास ने हुनिदा उन्हे अत्मक जीवन दा फिर उन्हानु liked मॉत भी नियुंदी उना दे अंदरो जमीर भी नि मर दी कदे उन्हाесте अंदरॉ इंसानियत लिवी नाष नियुदा उन्हाथ और इंदर हमेशा transmit जिंदा रहन दी है वो हमेशा आत्मक जीवन जीन देने हर सेती रंग राव रहे सब सास गिरासा रंग दा मतलब प्रेम नल राव रहे दा मतलब राचमिच जान देने सास गिरासा दा मतलब साल अंदया में ते खांदया में यानि हर समय स्वास स्वास खांदया पिंदया हर वेले हर का रंग कदे ना उत्रे गुर्मुक परगासा गुर्मुक दा मतलब गुरू दे रहीं परगासा दा मतलब चानना हो जाना, परगठ हो जाना, उन्ना गुर्मुखा दे अंदर जो गुरु दे चरना दी शर्न मिच रहन देने, उन्ना दे अंदर हरी दे गुना दा चानना हो जन्दे, उन्ना दे अंदर आत्मक जीवन दी सूज पैदा हो जन्दी है, ए जो प्रेम प्रेम बन जाए dal्ना घुना official in the बाभ हो ये प्रेम दाइं गुरूम्खा देंदर हला लू पर सच्थ controll नवासदे उफ्षा वै दी जन्दिगी चो खतम नहींगा, ओए किर्पा करके मेलें नानक हर पासा, ओए दा मतलब ओ इंसान जिन्ना दे अंदर रभी गुना दा रांग चाड़ गया है, जो गुरु दर्शाय मारग अनुसार चालके प्रभु दे अंदर अपेद हो गयने, जिन्ना दा मन विकारावल नहीं पटकता, जिन्ना बारे पिछे गुरु जी ने विस्थार नल दस्या है, ता गुरु पातिशा जी कहने ने, उस प्रभु ने, अपनी महर करके, उननो अपने नाल मिला लिया हुंद है, जो सदा प्रभु दे नेडे वस्ते ने, नानक हर पास सदा मतलब प्रभु दे प्रभु दे कोल, प्रभु दे नेडे हुंदे ने, ऐसे इंसाना नो प्रभु किर्पा करके आपने नाल मिला लिया है, तो हमेशा ही प्रभु दे नेडे ने, राब बोना दे नेडे है, उना दे आंग संग है, होन राब है ता साधे वी नेडे सारे हैंदे, पर असी आप राबतों दूर हैं। हमेशा उराबते नजदीक रंदेने। उनना चेता के मन डोलदा रेंदे। और डोलदे मन दी निशानिये हूं में बहुत हंकार। औरों तक इदे अंदर बहुत हंकार बने रेंदे। जदों तक इदा मन डोल रहा है। हुन हवा ओंदेनाल एक लेहर उठी है समंदर दे उठे। यो लेहर एहंकार करे कि समंदर देनालो मेरी वक्री होंद है। मैं ते संसार नो पुना कर सकती है। ता लेहर दी होंद वक्री नहीं है ना पानी है। समंदर दा एक आंग है, समंदर दो बिना एक बुलबुली दे की होंद है। एक बुलबुला हंकार करे कि मैं संसार नो डोब सकना। ता समंदर तो वक्री हो दी कोई होंद नहीं है ना। जदों तक दूरी है, ओदों तक होंद है, हंकार है, डोल दा भी है बनता। शब्दे साद ना आवई नाम ना लगए प्यार हुन जिसनु शब्दा रस ने हुन दा साद दा मतलव सुआद रस शब्दा मतलव गुरू दा उपदेश गुरू दी फिलोस्पी विचारत आरा गुरू दा ग्यान गुरू दा दित्ता वे ओफ लाइफ गुरू दा सिधान कोई वी शब्दवर्त लो जिदे नलवी समझ आज़े हुन जिसनु गुरू दे उपदेश राही रस नहीं आ रहे है रस किननु आएगा ये चीज समझन वाली है देखो मैं गुरू बानी दी विचार कर रहे है तुसी गुरू बानी दी विचार सुन रहे हो हुन साननु रस किननु आएगा मैं नू के तुहान नू कैन वाले नू जा सुनन वाले नू जान जिदे तुसी सुनन वाले हो तुह आड़े सारे आंदे विचो रस किननू आएगा रस उननु आएगा जो इस पावनबानी दी विचार नु सूनके पावनबानी नु इंप्लिमेंट करेगा, जे मैं इंप्लिमेंट करांगा इना गुना नु, ताँ उनना गुना रही जेडा सुख पेदा होएगा ओ इना गुना दा रास होएगा गुरुदी अपदेश दा खो होना है। उन जिनने इना गुणानों यूजी नहीं कीता, उनों रास नहीं ना आएगा, ताग गुरु जी कहने ने, जे कोई गुरु दे उपदेश नों इंप्लीमेंट करके उदा रासी नाम आने, नाम ना लगए प्यार ते प्रभु दे हुकम विच प्यार ना पाए, उन प्रभु दे हुकम दा प्यार जेड़ा निदियां गल्ला करनेगा नहीं ना, प्रभु दे हुकम दा प्यार है कि मतलब प्रेम दे नाल रब्नी रजा विच रहा जाए, राब दे पाने विच, जो ला ओफ नेचर है, गुरु दा जो दित्तावे ओफ लाइफ है, उदे नाल प्यार ह में बड़ी सेवा करना, मैं तरमवाली जिंदगी जी रेया, बार दा पहनावा तरमवाला पाया है, गल्ना तरम दियां करता है, ताँ गुरु दी कहने ने, सेवा थाए ना पवई तिसकी, ओधी केती हुई सेवा कबूल नहीं हुंदी, ओधी कालकमाई थाए नहीं पेंद कबूल नहीं हुंदी, ओदे विच्छो सोख पैदा नहीं हुंदा, खाप-खाप होए खुआर हौं में और अहंकार दे कारण खाप-खप के बंदा खुआर हुंदा, दुखी हुंदा रहे। लेखे लगना है जो उसी रब्नी रजा विच जीमांगे, लेखे ओ चीज लगेगी जो उसी गुरबानी नो जिन्दगी विच इंप्लीमेंट करागे, नहीं तां खपना रह जाएगा सरफ। लेखे लगना है जो आपनी रखन दा मतलब अपनी चत्राइगा, अपनी नो मनमता, आपनी खोटी मातन उचाड़दे, आपनी सीमत सोच न उचाड़दे और गुरुदी मातना ता आरनी हो जाएगे, ता गुरुजी कहने नानक ओ मनुख असली सेवक्या जा सकता है जो लेखे उतारदा मतलब चत्राइगा, चलाकिया छड़दे, चत्राइगा, चलाकिया की ने अंदरों होर ते बारों होर, गालता रमदी करनी, लेकिन अंदर सोच विच तरम ना होना, बिहेवीर विच ना होना, कैना एक ही साच बोलो, प्यार दे नाल रहो, लेकिन बोलना च चूट और करनी इरखा, एता चलाकिया हो गया, ता गुरु जी कहने ने ऐस मनुखनू राबदा गुरु दा सच्चा सेवक क्या जा सकता है, जो आपनिगा, चत्राइगा, चलाकिया छाड़दे की सची जिन्दगी जिन्दा है, सत्गुर का पाना मान ले, शबद रखे उरतार, उरतार दा मतलब हिर्दे विच्टिका के रखे, हिर्दे दा मेनिंग है सोच, मेंटैलिटी, जो इनसान गुरु दे पाने नू कबूल कर ले, गुरु दे पाने दा मतलब गुरु दी आगया, गुरु दा दित्ता वे ओफ जो इननो कबूल कर ले, इननो मान ले, ते गुरु दे उपदेश नो अपनी सोच दे अंदर वसाले, यानि यो दी सोच भी गुरु वाली होगे, और उदा बिहेविर भी गुरु वाला होगे, जो गुरु कहिंदा है, ओ विचार तारा सोच विच भी वसी होगे, और उस व चार तारा मुताबक जिंदगी भी जीनदा होगे, बहरी जीवन में ओमें दे होगे, महला तीजा, सो, जाप, तप, सेवा, चाकरी, जो खस में पावे, उन्हें इस दुनिया दे अंदर बहुत सारे लोक जाप जाप रहने, किन्ने सारे लोक ने जो मंत्रा दा रटन कर रहने, जाप रहने, राम अल्ला वाहिब कहरेने, ता किदा जाप रवान है, किदा जाप परवान है, किदा जाप परवान है, क्योंकि दुनिया में जाप नहीं नहीं है, अनेका नामा दा, अनेका मंत्रा दा जाप है, फिर कोई एक तरीका नहीं, अनेका टांग तरीके नहीं है, क अनेका तरह दे जापने अनेका तरह दे जापन दे सादनने ता फिर केडा ठीक मनियें किडा तरीका ठीक है एसे तरह ताप है उन ताप कोई के इंदा है कि आगदियां तो उनियांबाल के विच बैन नल जादा फाल है कोई के इंदा पानी विच खलो के ताप कोई के इंदा जालता रा कीते हैं कोई के इंदा शीर सासन कीते हैं कोई के इंदा रुखा दे नाल लटके हैं कोई के इंदा तरतीदा ट्रटन कीते हैं किते हैं तापने न सारे ता एना दे विचो केडा ताप चंग है confusion है ना ता गुरु जी कहने ने ए जब तब तब तो आड़े सारे भेरत ने सेवा केडी करिए केडी चाकरी किदी चाकरी करिए देविगांदी देवितियांदी मडिगांदी कबरांदी पूझा फिर होर कई किसम दिया पूझावाने तूफत खाईए, केड़ी तूफत खाईए, अगर दी, चंदन दी, केसर दी केड़ी ता गुरू जी कहने ने, असल दे अंदर ओही जापताप है, जो खसम नू पाजाना, राब नू पाजाना पाव के राब दे हुकम दे विच तूरना ही जापताप सेवा और चाकरी ये सारा कुष रभी रजा दे विच रेना, एही जाप है, एही ताप है, एही सेवा है, एही चाकरी है खसम नुपा जाए खसम दे पाने विच रहे रभी रजा दे अंदर तुरना ही पगती बंदगी जाप और ताप है ते जे बंदा राब दी रजा विच नहीं तुरदा गुरु दे हुकम नुफॉलो नहीं करदा मन बचन करम करके साचदा ता आरनी नहीं है ते कोई जाप मेल ले आपत गवावे आपत दा मतलब आपापाव, हंकार, जेडा मनुख आपापाव मिटा दिन्दे, आपने अंदरों आपने एगो नो खतम कर लेंदे, उनो प्रभु आप आपने गाल्दे नाल मेल लेंदे, आपे बख्षे मेल ले, आप ही रहमत करके उनों मिला लेंदे किन्नु आपत गवावे जो आपने अंदरों आप आपाव गवादे इन्दे, मैं मेरी नो मिटा दे, आपने प्राएदे वितकर्यानों मिटा दे, आपने एगो नो खड़के गुरू दिस्से नाहां पे चल रहे, आप उदरापा नो खड़के रब्भी रजा दे अंदर ज जिन्दगी बहुत सौखी है, जीवन दे अंदर शान्त रहना बड़ा सौखा है, पर जे टांग जीवन दा ठीक हुए, जे चीजा समझ आजाने, जे ना चीजानों इंप्लिमेंट कर लिया जाए, दुनिया दे हर मनुख ने, जिन्ना दी भी जिन्दगी विच अख्याइगा जिन्ना विच मैं खुद भी शामला, असी अपनी जिन्दगी नों आप कंप्लिकेट कीता हुया है, असी अपने जीवन दे विच आप परिशानिगा पैदा कीतिगा हुयाने, ओ ख्याइगा आप पैदा कीतिगाने, नहीं ता जीवन ता बड़ा असान है, खुशिगा ते बड़ियां सस्तिगाने, हुन साच बोलना किनना सौख है ना, प्यार दे नाल रहना किनना सौख है, प्यार दे नाल रहना वास्ते ते पैसा खर्च ही नहीं दा, पैसा ते खर्च हुनदा है बनावट विच की मैं तो आडिकार जा रहे हैं ते मैं कोई गिफ्ट लेके जाम ते जिते प्यार होएगा ना ओते फिर जे मैंनों कोई जरूरत होएगी एमर्जेंसी मैं हॉस्पिटल विचा मेरी जान निकल रही है मेरे कुल पैसा नहीं तो तुसी अपनी जेंद जान में मिरतिवार देओ जे प्यार होएगा नहीं ता गिफ्टा तक शीमत रह जावांगे जीवन ता सोख है पती पतनी प्यार ना रहनता किना सोख है यह ता सोख है चीट जाने हर लोका ने अपनी जिंदगी नों कंप्लिकेट कीता हुए है सिरफ पदार्थ दोड़ देंदर अवगुना दी दोड़ देंदर ता गुर उन गुरु जी कहने ने जो प्रभू चर्ना विच मिल जाये ओ मुड के कदे नहीं विछुड़ दा जोती जोदा है थे मतलब है जोदा मतलब है सोच जो अपनी सोच नों राबदी सोच विच मिलादवे ओ कदे मिले हुए है विच्ड़े गई नहीं कि मरंतुबाद कोई मि जोड़े नहीं कि जोड़ा राबविच मिल जाएगा उधा शरीर खत्म हो जाएगा शरीर रहगा जे उन दा ही रहगा बन्दा जदो मरेगा मौत आएगी शरीर एक ओदू ही आएगी लेकिन सोच मिल जाएगी उधी राबदेविच जो राबवर गाह उटएगा हूं देख जी गुरु नानक देव क्यों बन गयने एक क्यों हो गयने शरीर ते दो में गुरु अंगद पादशाजी ने अपनी सोच गुरु नानक देव दी सोच विच मिला दिती है उना दी सोच एक होगी गल सोच दी है शरीर वक्रे ने महला पहला महला दूजा तीजा चौथा पंज लिकिन जो बानी लिखी ये नाम लिखिया है उदो नानक दे लिखिया है कारण कि शरीर वक्रा है सोच एक है सोच गुर्णानक देवाली सोच वक्री नी गल सोच मलान दिये मिलेया कदे न विच्छुडए जोती जोत मिलावे जिड़ा अपनी सोच नो रबी सोच विच मिला दिन्द है उँ मिलेया हुआ फिर कदे वे नी विच्छुडदा उनु क्यों वक्रा कर लोगे जिदी सोच इन अब विच्छ मिले एक बूंद नो तुसी समुंदर विच पाके कि उस बूंद नो कुमें वापस कड लोगे हजारां लखां तरोडां अर्बां खर्बां बूंदां कड सकते हो पर जेडे अनू उस बूंद विच संथ सेम बूंद नो तुसी समुंदर विच्छो बाहर नहीं काड़ पाओगे क्योंकि ओ मिल चुकी है इसे तरह जो अपनी सोच नू रभी सोच विच मिला दिन्द है ओ फिर कदे विच्छुडदा नहीं ओधी सुर्त विच्छुडदी नहीं ओधी अंदर चूट फ्रेब चूरिगा गुरूदी किर्पा नल ओ मनुक समझद है जिसनों प्रभू आप समझ बख्षता है हुन ऐस पंक्ती बे अर्था तू साड़े अंदर कन्फ्यूजन पैदा हो सकती अर्था साड़े आपने कीते अर्था नल गुर्बानी विच कोई कन्फ्यूजन नहीं है साड़े विचार नल साड़े अंदर कन्फ्यूजन पैदा हो सकती है जहां असी चलाकी कारके ते आप बचंदा यतन कार सकते हैं कि इस पे इदनों गुरूदी किर्पा नल ओ मनुक समझदा है जिसनों प्रभू आप समझ बख्षता है ताहुन एदा मतलब कि जे सानों समझ नहीं आई पे ग का मतलब दोशी कौने राब और गुरू एगाल नहीं है देखो गुरूदी किर्पा के देते हुएगी जेड़ा गुरूदे कोल जाएगा राब के नों समझ बख्षेगा जेड़ा राब दी शर्न मिच जाएगा जो लेना चाएगा उन्हों बख्षेगा ना ते जे होनसी गुरूदे कोल जाएगे ना जे राब दी में बख्षिस नों असी असेप्ट ही ना करिये उन्हों ठीक वर्तिय ही ना ता फिर दोश किता है राब ने ते सानों धिमाग दिता है राब ने ता आ सारी जड़ी काइनात है देस ता जगत राब दा रूप है एथे ता कोई दो है ही नहीं है साधी जिन्दगी वास्ते सुक शानती वास्ते जो भी चीजना चाहिए दियाने सब मौजूद ने में बहुत वरी गिनिगाने तर्तियक आश खांडम अंडल ब्रह्मान सारा कुष दिंगां पुत्तर पैन प्रा जमीन जैदात थांदा उलत दिमाग साड़ा स सारा कुष ग्यान हुन गुरू ता बक्षिस कर रहा है ना सारे आंते गुरू जी ते सानु कहरे ने बोली है साच ता रम्चू उठना बोली है गुरू ने बक्षिस कीती ना पर असी इस बक्षिस लेन तो इनकार कर दिता कि असी साच नहीं बोलना असी इनकार कीता ना ता आप उज़ावे राबदी रजा पाना सिस्टम ही ए है, कि गुरूदी किरपानल मीन्स गुरूदे ग्यान राही ए चीज समझाएगी, एस पंक्ति दा पाव ए लेना है, कि रब्बी सिस्टम ए है, यूनिवर्सल टुथ ए है, कि ग्यान गुरूदी अगवाई दे अंदर चाल कि इस चीज नो समझे आ जा सकता है, कि चार्च फिर प्रबू है, जेडा आपनी सोच नो रब्बी सोच विच मिला दिन्दा है, ओ कदे भी वक्राने हुंदा, ए गुरूदे ग्यान राही सानो समझ आएगी, ता जेडा भी गुरूदी किरपा दा पात्र बन जान्दा है, प्रबू उन्व आप ए सूज बक्षिस करदा है, ओ अपने आपे नो गवादिन्दा है, ओ पिशले दित्ते हुए गुना नो जूज करदा है, पौडी, सब को लेखे विच है मनमुख अहुंकारी, सब को दा मतलब हर कोई जीव, जो भी ऐस जगत विच है, पशू, पंच् पति, तरती, चंद्रमा, सूरज, ग्रह, नक्षत्र, जो कुछ भी है, लेखे विच दा मतलब लेखे दे विच है, हुकम दे अंदर है, हुकम दे अंदर है हार चीज, टे हुकम दा मतलब रजा, पाना, लेख, सिस्टम, ला ओफ नेचर, हुने चीज नों देखो चार्च फ विच हुकम दे अंदर है मनमुख अहंकारी पर जो आप हुद्रा मनुख है ओ हंकारी है उस चीज तो आकी ओ चीज नो मानन नहीं रहा ओ हुकम नो समझ नहीं रहा ओ हुकम मताबक जिन्दगी जी नहीं रहा इस करके ओ दुख्री है चीज हर चीज सिस्टम विच सिस्टम अंदर हर चीज मिलेगी पर आप हुद्रा मनुख हंकारी है ओ कहनदा है मैं सिस्टम तो उलट कुश पालवांगा जे ऐसी अपनी जिन्दगी दी सुक शान्ती दी गाल करिये ता एक सिस्टम है कि जे ऐसी साच बोलांगे प्यार नल रहांगे मिलवर्तन ठीक हुईगा मन बच्चन करम करके साच देता आरनी या ता साधी जिन्दगी अंदर सुक शान्ती रहेगी ता समाजदा पला हुईगा ए ता सिस्टम समझ आ रहे है पर दूज़ा बंदा अहंकारी है इस काल नो समझदा नहीं इस काल नो मानदा नहीं ओ ए सोचदा है कि मैं ते नफरत करके ठगिया मारके रिश्वत खोरी चोर बजारी दो नंबर दे तंदे कारके भी सुखी रह सकना ये सिस्टम नो फॉलो नहीं करता हुकम नो फॉलो नहीं करता ऐस अंकार ने इस अज्यानता ने ही समाज नो दुखी किता है ताहीं बलातकार दियां कटनावा ने ताहीं चोर गाने ताहीं बेईमानिया ने ताहीं नश्ये ने क्योंकि लोग समझ रहे ने शायदे ना कमा चोसा नो सुख मिल जाएगा दूजे दी चुगली करके दूजे दी निंदया करके दूजे नो नीमा वखा के मैंनो सुख मिल जाएगा तुसी मैंनो नीमा करके दुखी कीता क्योंकि तुसी थोड़े तगड़े हो ते तगड़ा बंदा नीवे नू दबा लिंदे तुसी मैंनो दुखी कीता मैं अपने तो नीवे नू कीता उन्हे अपने तो नीवे नू कीता हुंदा की ही है सपोर्ज एक मिसाल ले रहे हैं कोई बंदा काम कर रहा है अपने बहुस ते थले ते बहुत चिड़ा है उन्हें अपने थल्ले बाले मुलाजम नो चिड़क दिता उन्हें उन्हें दुखी कीता उन्हें टंग कीता ते जिड़ा मुलाजम है उन्हें बहुत सगे थे बोल नहीं सकता क्वार यहार ते कारवाली ओदे थूडी कम जोरे हुनने गुसा कारवाली चादता ते नु अकल झाहत ञाया डाल बनान दी दूर जी सिजी उने गुसा ओत जढ़े दे कारवाली वी चारी हुने बोलना नहीं चांदी तोग इधर एंदी उद तो आपने तो माड़े ते कड़ी जन्द है ना, एसे तरह है सारा समाज दुखी हुई जन्द है, जे बंदा पहले ही काम गल्प ना करे, सारे एक दुद्धिनल विहार निम्रता वाला करंता समाज सुखी हुजे ना, ता गुरु जी कहने ने हर बंदा लेखे जोखे हुकम तो बहर कुछ नहीं, पर मन दे पिछे तुरन वाला बंदा हंकारी है, ओ हुकम तो बहर चालके रहना चंद है, ते कारदा की है, हर नाम कदे ना चेते ही, नाम दा मतलब हुकम, ना चेते ही दा मतलब कदे याद ही नहीं करदा, प्रभू दे हुकम नों कदे नहीं या हुकम तो आकी, गुना तो आकी, जमकाल सिर मारी, ओदे सिर दे उत्ते जमकाल चोट मार दे, जमकाल दा मतलब आत्मक मौत, आत्मक मौत ते मर जंदे, ओदे अंदरो इंसानिगत मर जंदी है, ते जदो इंसानिगत मर जाए, ओदो फिर दुनिया नो ही दुख दिन दे, तक गुरु जी कहने ने जो मन दे पिछे तुरन वाला है और रभी हुकम तो आखी हो जन्द है रभी हुकम नो फॉलो नी करदा गुनादा तारनी नी हुंदा आगणा विच खचत हो जन्द है जिस करके और नो आत्मक मौत दी चोट सहारनी पेंदी है उदे अंदरू इंसान मर जन्दी और परिशानी और दुख्यां दुख्या हुंदा है ते करदा की यह सारी जिंदगी पाप, डिकार, मनूर, सब लद्दे बहुपारी, मनूर केंदेने लड़या हुए, सड़या हुआ लोहा, ज्यमें लोहे नू जंगाल लग ज़ए ना, ते जंगाल लाग यां पाप विकार दे मनूर दा मतलब जिडे व्यर्थ काम ने उना-दे पारसे उत्य कीलदी फिर दा है तोम तक ऐ taste c नहीं तूरदा एक थे पाप विकार कमांद है ए चीज ते समझ आगई तेक सड़या होया लोहा सिरते केड़ा लद्याय एक तीर थां ते जान दाय नान कदे वर्त कदे नराते कदे जोता जगालिया कदे तू बतित खा ले पुठे सिदे काम कार ले जंगलां वे चला गया करम कांड करम कांड सड़या हुया लोहा नकम में काम जिनना दा कुई लाब नहीं है ओ सिरते चुकी फिर्द है पाप विकार कमाई फिर्द है मारग बिखम डरामना क्यों तरिये तारी मारग दा मतलब रास्ता बिखम दा मतलब ओखा तारी दा मतलब तरिये के में संसार नदी संसार सागर तारी दा मतलब नदी हुन दर्या होवे बड़ा बड़ा जारा दे विच होवे समुंदर दर्यादे विच्छों समुंदर चो करना ते वैसी योख है वडिया वडिया थिलना पेरिंगाने को मन के इरिंगाने किष्टी तो जाज तो भी ना तो उत्थे जाना मुश्कल है अनजान किष्टियां वाले ताम चंगे पले दोबले देन ना इच्छे सातलो जो वेच एकरी है ओ ते अपनिया किष्टियां में डोग बेंदेने ते किष्टी भी ना हुए रास्ते विच दर्या ठाठा मार रहा हुए बंदेन उतार के लंग नहीं ओक है ते जे सिर्दे उते पार भी लद्या हुए ते ओ भी बेकार मनूर चुक्या हुए ओ बंदा के में अदी तर ज जीवन जीना हुए आत्मक मिलाप हासल करना हुए प्रभूदा चांदा हुए बंदा आत्मक मानसिक शान्ती ते अपनी खोपरी दे अंदर पाप विकार ते कर्म कांड परे हुए हूं ता किमें वे ना विकारां को फार हुजे किमें शान्ती तक हुँच जे इसलिए गुर चुल राखे से उब्रे हर नाम उदורה हे नानक आख के जिनना नो गुरू ने रख्या जिनना ले गुरू ने राख्य की थी ओ बच गै हर नाम उद tara चुकि उना नो प्रबूदे गुरू ने हुकम दे नाल जोड़या कि हुकम रजाई चलना नानक लिख्या नाल वो हुकम दे अंदर चले उन्हाने सिस्टम नू फॉलो कीता उन्हाने पाप विकार छड़ दिते वो गुना देता आरनी हुए ओ लोग बच गये जिन्हानू गुरू दे सहायता दिती गुरू ने ग्यान दिता गुरू ने सहायता दिता मतलब गुरू ने राखी कीती गुरू ने ग्यान दिता गुरू ने विकारा तो बचन दा सादन दिता ओ लोग बच कै क्योंकि रब्बी हुकम ने उना दा उधार कीता रब्बी हुकम ने उना नू बचा लिया रबी सिफत सला ने बचा लिया ता इस तरह जेड़ा इनसान गुरू ग्यान मताबक जिंदगी जीनदा रबी गुनादा तारने हमदा है रबी रजा पाने हुकम नो फॉलो कारदा है ओ बाच सकदा है एपॉसिबिल्टी हर एक दे अंदर मौजूद है सलोक महला तीजा विन सत्गुर सेवे सुख नहीं मर जम्मे हैं वारो वार सत्गुर दे दस्थे रातों तो बिना सुख नहीं है कि जे कोई कहे कि मैं गुरू दे दस्थे राहां ते ना चलना ग्यान गुरू दी अगवाई विच जिंदगी ना जीमा गुरूद दिद्धे वे उफ लाइफ नो फॉलो ना करा, ता सुख नहीं मिल सकता, चूट, फ्रेब, लोब, लाल्च वाली जिन्दगी जी के शान्ती नहीं आ सकता। मर जम्मेह वारो वार, मर जम्मेह वारो वार दा मतलब बंदा जामदा है और मर जंद है। प्रोद दा ओफुंकारे मारन लाग पिंद है। लोग यात्रा कर देशन, तीर थां दी जहां एक शेहर पिंद तूं दूर जे शेहर पिंद जाना रास्ते विच ना तरमशाला वारुकन वास्ते जगा मां बढ़िगा हम दियासन। ते ओथे मुसाफर सौंजान देशन, ते कई जड़े ठाग लोग ने ओएक ऐसी बूटी संगा आके बंदेनों बेऊशकार देशन, ते ओधा समान वगएरा लोट लें देशन। अजकल भी आनशे दियां गौलियां जाओ कोई नशे आली कोई संगा के चीज़ सौंग लें नें ता उते मोश दी ठागमूरी बूटी यह एत नों ठागमूरी काहर है जिन्ना ने अपने अंदर मो पैदा कर लिया है विकार ना मतलब होर उपाब और अपराद कमाई जान देने प्रभु दे हुकम दे विच जीवा नू ऐसी मोदी ठगमूरी बूटी फाई हुई है कि माया दे प्यार विच फसके बंदे बठेरे मंदे करम कारते रहें पर सारे नहीं ऐसे कुछ लोग बाच जान देने बाच दे कौन जान जड़े बचना चान देने उनना नू की करना चाहिए एक गुर पर साधी उबरे इस जान को करें सब नमस्कार एथे इक दे कके नल सहारी एदा मतलब कई गुर पर साधी उबरे गुरू दी किरपा नल बाच जान देने ताँ गुरू जी केन देने कई पागामाले बंदे तो बच जन देने गुरू ग्यान सदका ते ऐसे लोकानों सारे लोक नमशकार कर देने उन्हों सारे लोक सिर्ने बान देने ऐसे लोकान दा सारे लोक आदर कर देने इस जन को करें सब नमशकार दा मतलब ऐसे बंदेनों सारे नमशकार कर देने मतलब सारे ही उदा आदर कर देने, सत्कार कर देने, कौन? जेडे लोग गुरु ग्यान मताबक जिंदगी जी के मो तूं, विकारां तूं बच जान देने, जो प्यार, मुहबत और सत्संतों वाली जिंदगी जीन देने, उन अदा फिर लोग सत्कार कर देने, ता जे असी मी चान देयां कि साड़ा भी मान आदर सत्कार हुवे, ता गुरु ग्यान मताबक सानूं इन अविकारां तूं बच के गुनानल जुड़ना चाहिए, ता गुरु पातिश्या जी हुन सानूं उपदेश कर रहे हैं, सारा कुछ समझा के, नानक आन देन नाम ते आये तूं अं चाहिधे ता रफ़ि काला हैं, साल नानक थे ठोड़ा रटूरे फिर अंतर येंदन नाम तकाहिए तूं अंतर जित पामें मोख दुआर अंधन दा मतलब रोज हर समयं, अंतर दा मतलब आपने दिल विच हिर्दे विच सोच दे अंदर, थे आए दा मतलब वसा याद राक तूमी हर रोज अपने हिर्दे विच प्रभु दे गुणा नुवसा, प्रभु दे हुकम नुवसा, अपना त्यान रभी रजा विच जोड एचीज त्यान विच रख की में रजा विच तुरना है तेरे त्यानविच रब्वी गुण हों अपने अंदर वसा इना गुणानों ते इना गुणा और रब्वी हुकम दी बरकत नल जित पामें मोख द्वार तू मोहोठ गौली तू बचंदा वसीला लब लेंगा तेनु मोक्ष पदवी मिल जाएगी मोक्ष दा रास्ता मिल जाएगा ओ रा मिल जाएगा जिस राते चलेयां ए विश्य विकारां दे कदे नेडे भी बंदा नी जाएगा महला तीजा माया मोह विसारया साच मरना हर नाम मोह दा मतल मोदे कारण मोदे हाहे नलसे हारी मोदे कारण साच मरना हर नाम विसारया दा मतल पुलाया हुया है साच मरना दा मतल मौत हर नाम दा मतल प्रबू दा हुकम अच्छ जेड़ा है सदा है ते राबदा हुकम ही सदा है एदे तो बहर कुछ नहीं हो सकता हुकम तो बहर असी कुछ कार नहीं सकते साचतों बिना जिन्दगी विच शांती नहीं आ सकती और जड़ी मौत है एक दिन मरना ही पेहना है शरीर करके एतिने चीज़ां जरूरी नहीं ते एतिने ही बंदे ने पलाईया हो यहां ते पलाईया क्यों ने माया महो माया दे मो दे कारण माया दा मतलब साड़ी जड़ी सोच है पैड़ी इस पैड़ी सोच दे कारण पैड़ी सोच दे मोदे कारण मौत अटल है प्रबूदा हुकम सदा थिर है और साच जेड़ा है इनानु बंदे ने पुला दिता हुया है ए चीज़ां पुला बैठा हुया है मुद एकार ते जिनने ए चीजना पुलादितिया हूनु फिर उदी जिन्दगी कि में बीट दी है तंधा करते हैं जनम गया अंदर दुख सहाम सहाम दा मतलब सहार दा है ओदा सारा जीवन तंधे कर दियां बीट जन्दा है कजगी देखो तंधे विच और किर्ट विच फरक काम है असे काम करना है जिन्दगी चीज़् एकाम करने पैने ने हून इस काम दे दो रूप में जेते बंदा साचनों बेस बना के काम करेगा ता फिर ओ सची किर्ट बन जाएगी ओ पगती बन जाएगी ओ काम सुखा दे साधन बन जानगे ओ काम में नू दुखा तो मुक्ती दवा देनगे पर जे बन दा चूट फरेब लालच नू बेस बना के काम करेगा ओ काम में दे वास्ते जंजाल बन जानगे ओ दे वास्ते दुखा दा कारन बन जानगे एदे आत्मक जीवन दे विकास दे विच रोडा बन जानगे एक अदे भी आत्मक जीवन वाले इंसानित वाले पास से वद नहीं सकेगा ओ जंजाल बन जाएगा अजिन नब्धेसी कामकारदेयां अनली वरत नहीं जा दोख पैदा करना ली 24 बन्दे भी आपनी है प्रफसोस रल केहना पैंदम now भी वंदेने टांग ओवरत यह पर जोड़ा दोख पैदा कर दे तक गुरु जी कहनेने जिननाने माया मौदे कारण साचनू प्रबूदे गुनानू रबी हुकमनू और आत्मक मौतनू कि में आत्मक मौते भी मर रहना चीजानू कुला दिता है उसारी जिंदगी कजगी ही करदे रंदेने जंगाल वे चीफसे रंदेने तंदे ही करदे रंदेने और उना दे अंद मैं करम पूरव दा मतलब, पूरव विच, सेव दा मतलब, सेवा करके, पूरव दा मतलब शुरू तूम, लिख्या कराम दा मतलब जिनना ने शुरू तूम जो melhores करम लिख्या है, को देखो करम88 हैं, हुआ bisher है, कलम राबदी वी चाल रही है ते कलम साधी वी चल लएní, मैं बे आज़ा है, माश्टर ब्लैक बूर्ड दे उत्ते लिख के दस्ता रहा है, बच्चे पड़ दे रहने, और साल बाद बच्चेया नू पेपर दिता गया है, वो भी लिखिया होया दिता है ना पेपर, ते फिर बच्चेया दे कलम चली है, बच्चेया ने अग्वों कुछ प्रसेंट हुन नंबर माश्टर दी कलम दे रही है, पर देक में रही है जिम्हें बच्चेया दी कलम चली है, एक दी कलम चली 2 प्लस 2 is equal to 4, और माश्टर ने लिख दास नंबर, ते एक ने लिखिया 2 प्लस 2 is equal to 3, 5 जा जीरो, और नंबर किन्ने मिलन गए? जीरो ना, जी तुहानों में तुसे टीचर हो जी किने नमबर दे ओगे, तो फिर माश्टर की में चल ली तो आड़ी कलम करके, इसलिए जेड़े करम ने, जेड़े सोख और दोख ने असी पहला कलम चलाई है, करम कीते ने, फिर राबदे सिस्टम में तो राबदी कलम चल ली अपने अंदर शुब लेख लिखे ने, अपने अंदर शुब संसकार लिखे ने, ओना ने सोख पाया है। होन समझ आई जी कि साड़े सोख और दुख साड़े अपनी जिम्मेबारी है, साड़े अपने कीते कर्मा दे फाल में और ऐस सिस्टम देवे चोई मिलेगा। होन जे हरी नाम दा लेखा पढ़ लिये। हर नाम दा मतलब रबी हुकम जे बनदा रबी हुकम दे लेखे नू पढ़ लेए, पढ़ लेए दा मतलब समझ लेए। फिर लेख ना हुई फिर ओ दा लेखा जो खानी हुंदा फिर उन्हों माडे कर्मा दा लेखा नहीं को गतना पेंदा फिर जड़ा केंदेने चितर गुपद्दे लेखे ते फुलाने लेखे ते ओ लेखे नहीं हुंदे कोई भी उसारे वैम निकल जान देने जे रब्बी हुकम नो समझ लिया जाए ता फिर दुखां दा पापां दा विकारां दा लेख अंदर पैदा नहींगा लेखा पढ़िये हर नाम हर नाम दा मतलब रब्बी हुकम पढ़िये दा मतलब जे पढ़ लिये पढ़ लिये दा मतलब समझ लिये जे रब्मी हुकम दे लेख नों समझ लिया जाए कि रब्मी हुकम दे अंदर चाल के सुक, शांती, अनांद खेडा, प्रसंता मिलनी है फिर लेख ना हुई, फिर उदा लेखा जोखा नहीं ले आजानदा मतलब ऊदा जेडा लेखा जोखा है, ऊ ठाय पैजनदे उन्हों फिर दुखाना लेखा नहीं लिखना परदा, नहीं उन्हों दुख को गुने परदे हैं। उदी कोई फिर पोच्छ नहीं धी और ऐसे इंसाना तो दे उट्टे कदे शाक्वी नहीं किता जा सकता जिडे इमानदार लोक ने ता जिनना अनू राबदे दारते टोई मिली रहन दी है जिनना दा लेखा जिडे रभी हुकम दे लेख नू समझ लें दे ने उनना नू फिर जमकाल दा मतलब है जम दे जड़े काल जमकाल दा मतलब मौत मौत लियानवाले जड़े विश्य विकार ने काम करोद लो मो इत जमकाल दा मतलब काम करोद लो मो लोकानों दुख ही कर रहे ने लेकिन ओनों पेट दे के उदे चरना विच आजूड़ेने सेवक नित हुई उद तो दुख ही है पर जेड़े रब्मी रजा नू समझन वाले सिस्टम नू फॉलो करन वाले गुरु ज्यान मुताबक जिंदगी दीन वाले ने उना नू पेटा दे के मिल देने काम क्रोड आ दी और उना दे सेवक हो जन देने पेटा सुखानी क्योंकि उना देड़ा काम है उना दे काम कंट्रॉल विच है उना दे काम कंट्रॉल विच है उना क्रोड नू बीर रस दे रूप विच वर्थ देने उना लोब नू संतोग दे रूप विच वर्थ देने मो नू प्रेम दे रूप विच वर्थ देने उना हंकार नू स्वाभ हिमां दे रूप विच्वर्त ने के पंजे ही उना दे दास हो जंदे ने पेटा दिन देने सगोईना एजडे पांज ने ओही ओदे सुखांदा कारण बन जंदे गालता वर्तों दी ये पूरे गुर्ते महल पाया पात परगट लोईन था गुरु पातिशार जी कहने पूरे गुरु दे राही आत्मक ते काना मिलदा है रब्ये चरना मेंच निवास मिलदा है और पूरे लोकां दे अंदर मतलब पूरी दुनिया दे अंदर उदी पात परगट हो जन दी ये प्रवाजदे मिल दिया जो इंसान ऐसी जिंदगी जीनदा है ओदी फिर इजत उगी हुजन दिया संसार विच उनु मान मिल दै नानक अनहद तुनी दरवाजदे मिलेया हर सोई अनहद दा मतलव एक रस लगातार कंटी जो तुनी दा मतलव सुर अनहद तुनी दा मतलव एक सुर वाज़े खुशी दे वाज़े मिलेया हर सोई दा मतलव जो प्रभू दे चरना दे विच मिल पेंद है जदों मनुख रब्मी रजादे राही राबविच मिलजन्द है यानि मनुख दी सोच रब्मी सोच विच मिलजन्दी है ओदों फिर ओदे अंदर लगा तार खुशना दे वाजे वाजदेने ए नहीं के अंदर बैंड वाजदेने खुशना दे वाजे उदे अंदर चड़ दी कला है उदे अंदर सच है, संतोख है, खुशी है, अनांद है, परसंता है उदे अंदर मानो हमेशा हमेशा खुशना दे, खेड़ें दे, वाजे वाज़ेने जेडा इंसान प्रभु दिनाल मिल पेंदा है ताग गुरु जी रहमत और बक्षिस करन कि असे में ऐसी जिंदगी जी सकिए और ऐसे जीवन दा अनन्द मान सकिए पावन बानी आप पढ़िये गुर्बानी दे अर्थ पाव आप विचारिये और गुर्बानी मताबक जिंदगी जी के अपने जीवन में सफल और सुज़ा करन्दा यतन करिये